Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी कि आप बहुत अच्छा और बहुत अट्रैक्टिव thumbnail कैसे बना सकते हैं अगर आपको पिक्सल आर्ट और पिक्सल लैब ऐप यूज़ करने नहीं आते हैं। बहुत से लोगों को वो ऐप यूज़ करने बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट लगते हैं, इसलिए मैं आपसे बहुत ईजी और बहुत ज़्यादा सिंपल ऐप के बारे में बात करूंगी। तो आपका स्क्रीन पे आपने दिख रहा होगा, मैं आपसे बात कर रही हूँ कैनवा ऐप के बारे में। अब जैसे ही इसे ओपन करेंगे आपके सामने एक स्क्रीन खुल जाएगी। इसमें आपको बहुत तरह की वैरायटी मिलेगी, जैसे आपको सोशल मीडिया के लिए बनाना है, इंस्टाग्राम के लिए कोई फ़ोटो कोलाज बनाना है, तो आप सब कुछ इस ऐप से कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगी कि YouTube thumbnail वाले आप ऑप्शन पे क्लिक करोगे, सी ऑल का ऑप्शन आपको मिलेगा। आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास बहुत सारे वैरायटी ऑफ thumbnail आपको दिखाई देंगे। आप इनमें से बहुत से डिज़ाइन को चूज़ कर सकते हो। अगर आप ब्लैंक के ऑप्शन को क्लिक करते हो तो आपको ब्लैंक thumbnail मिलेगा, इस पर आपको सब कुछ खुद करना होगा। तो ये भी हम अभी बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जैसे आपको बहुत से डिज़ाइन आपको दिखाई देंगे, आप इनमें से कोई भी डिज़ाइन चूज़ कर सकते हो, सिर्फ आपको थोड़ी सी एडिटिंग करनी होगी और आप उसको सेव कर सकते हो। जैसे कि मैंने इस पर क्लिक कर दिया, अब मैं इसकी एडिटिंग करूंगी। अब मुझे जो भी टेक्स्ट लिखना है मैं इसको सिलेक्ट करूंगी, इसके टेक्स्ट को, और मैं यहाँ पे अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग, टाइटल के अकॉर्डिंग कुछ भी टेक्स्ट यहाँ पे ऐड कर सकती हूँ, जैसे कि मैंने आपको करके दिखाया। अब आप इसका साइज़, कलर सब कुछ चेंज कर सकते हो। आप इस पर क्लिक करोगे तो आप इसका साइज़ चेंज कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको कलर चेंज करके दिखाया, आपको पूरी कलर पैलेट मिलेगी, आप उसमें से भी कलर को इसको चेंज कर सकते हो। आप इसके फ़ॉन्ट को भी चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। नीचे आपको फ़ॉन्ट का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है, आप इसके फ़ॉन्ट को भी चेंज कर सकते हो। उसके बाद नीचे जो आपको बोल्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आपका जो टेक्स्ट है वो बहुत ज़्यादा बोल्ड हो जाएगा। ऐसे ही अगर आप ए ए पे क्लिक करते हो तो आपके टेक्स्ट का जो है साइज़, सारे लेटर्स कैपिटल हो जाएंगे। ऐसे ही अगर आप स्पेस पे क्लिक करते हो, जो स्पेसिंग का ऑप्शन था, ये मैं आपको बाद में भी करके दिखाऊंगी, अभी मैंने आपको करके दिखा दिया, आप देख सकते हो अगर आपको समझ आ गया, नहीं तो मैं आपको बाद में करके दिखाऊंगी। उसके बाद अगर आपको ऐसे thumbnail बनाना अच्छा लग रहा है तो आप ऐसे भी कर सकते हो और अपने फ़ोन में सेव कर सकते हो। नहीं तो आप क्या कर सकते हो, एक ब्लैंक शीट ले सकते हो, जैसे कि ऊपर ये ब्लैंक लिखा हुआ है, आप ब्लैंक शीट यहाँ से ले सकते हो। वैसे मैं आपको पहले ये बताती हूँ, आप इसमें क्या है, ये वाला thumbnail आजकल बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव चल रहा है। मैंने क्या करा, इसकी फ़ोटो हटा दी। अब मैं यहाँ पे कोई भी फ़ोटो, कोई टेक्स्ट कुछ भी लिख सकती हूँ। सिर्फ मुझे क्या मिल गया, इसका बीच वाला ये डिज़ाइन मिल गया। अगर आपको ये डिज़ाइन चाहिए अपनी thumbnail में, तो इस तरह से आप अपने thumbnail को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो और आई कैची बना सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ टेक्स्ट ऐड कर दिया, अब भी मैंने स्पेसिंग का ऑप्शन आपको करके दिखाया कि जैसे लेटर स्पेसिंग लिखा आया था, आपने क्या करा, इसके ऊपर नीचे कर सकते हो, आप इसकी चौड़ाई कम कर सकते हो। अब जैसे मैंने इसके कलर को भी चेंज कर सकती हूँ जैसे मर्जी। तो ये मैंने आपको दो ऑप्शंस अच्छे से करके दिखा दिए हैं, दो स्क्रीन पे मैंने आपको करके दिखा दिया। आप इसको यूज़ करके बहुत ज़्यादा सिंपल और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव thumbnail भी बना सकते हो। तो ये thumbnail बहुत ज़्यादा आई कैची होते हैं और लोगों को दिखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, क्योंकि इसमें आपको बहुत से ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे कि नीचे आपको दिखाई दे रहे होंगे ऑप्शन, मैंने प्लस साइन पे क्लिक किया तो मेरे को बहुत से ऑप्शन मिल गए। अब मैंने इसमें से टेक्स्ट पे क्लिक करती हूँ, तो जैसे ही मैं ऐड न्यू टेक्स्ट पे क्लिक करती हूँ तो मैं अपना टेक्स्ट ऐड कर सकती हूँ, अपने thumbnail में कुछ भी लिख सकती हूँ, अपने thumbnail का टाइटल, मतलब वीडियो का टाइटल, कुछ भी ऐड कर सकते हो। आपको बहुत से फ़ॉन्ट्स मिल जाएंगे, ये मैंने आपको स्क्रॉल करके दिखा दिया, आपको बहुत से अलग अलग फ़ॉन्ट्स मिल जाएंगे जो कि आपके फ्री फ़ॉन्ट्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो आपको जो प्रीमियम फ़ॉन्ट्स है, वो आपको यूज़ करने की ज़रूरत ज़्यादा नहीं पड़ेगी। आप इसके साइज़ को इस तरह से इंक्रीज़ कर सकते हो, नहीं तो आप ऊपर भी क्लिक करके इंक्रीज़ कर सकते हो। अब अगर आपको एक लाइन में चाहिए तो आप इसको लंबा कर सकते हो, जैसे कि मैं कर रही हूँ, और छोटा कर सकते हो, जैसे कि वीडियो में आपको दिखाई दे रहा है। अब आप इसको बोल्ड कर सकते हो, थोड़ा सा टेक्स्ट को टेढ़ा कर सकते हो, इसके सारे लेटर्स को कैपिटल कर सकते हो ए ए पे क्लिक करके, और टेक्स्ट के साइज़ को जैसे कि मैं इंक्रीज करके दिखा रही हूँ वैसे कर सकते हो। स्पेसिंग का ऑप्शन के बारे में मैंने आपको समझा दिया था पहले भी, तो यही थे आपके सारे ऑप्शंस आपको इस ऐप में मिल जाते हैं। उसके बाद अगर आपको प्लस पे साइन पे क्लिक करते हो तो आपको बहुत से कलर्स भी मिल जाते हैं। और अगर आप इमेज पे क्लिक करते हो, आप देखो टेक्स्ट के बाद आपका ऑप्शन कौन सा था, इमेज का। इसमें आपकी गैलरी की सभी इमेज आपके आगे खुल जाएंगी। आप इनमें से कोई भी इमेज सेलेक्ट कर सकते हो, नहीं तो अगर आपको अपने टाइटल के अकॉर्डिंग जो भी इमेज यहाँ से सूट कर रही है, आप इमेज वाले ऑप्शन पे जाके ये आपको बहुत सी इमेज प्रोवाइड करेगा, आप वहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो। और वीडियो भी ऐड कर सकते हो आप इसमें। आपका, आपका नेक्स्ट ऑप्शन क्या होता है आपका वीडियो का, और इमेज जो भी आपने लगाई है आप उसका कलर भी एक तरह से ऐड कर सकते हो कोई, और फिल्टर भी लगा सकते हो उसमें। उसके बाद अगर आप प्लस साइन पे क्लिक करते हो वीडियो का ऑप्शन आपको मिल जाता है, स्टिकर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। जैसे कि आप वीडियो ऐड कर सकते हो तो आपकी एक वीडियो thumbnail बन जाएगा, तो वो ज़्यादातर thumbnail के लिए आपका यूज़ नहीं होता है। स्टिकर आपने लगा दिया, ठीक, स्टिकर आपको बहुत से मिल जाएंगे इसमें, जैसे कि आप देख सकते हो बहुत अच्छे अच्छे स्टिकर्स मिल जाएंगे, आप कोई भी स्टिकर इसमें ऐड कर सकते हो। उसके बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जो कि इलस्ट्रेशंस, तो आपको वो ऑप्शन बहुत अच्छा और बहुत मतलब best ऑप्शन मिल जाता है इसमें। आप क्या कर सकते हो, नीचे इलस्ट्रेशन पे क्लिक करते हो तो आपके बहुत से साइंस यहाँ पे दिख जाते हैं, या आप अपने thumbnail को अट्रैक्टिव बनाने के लिए यूज़ कर सकते हो। फ्रेम्स मिल जाते हैं आपको, बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे कि लाइन का ऑप्शन मिल रहा है तो लाइन्स आपको अलग अलग एरो दिखाना है, कुछ भी दिखाना है तो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आपको एक मेन ऑप्शन मिलता है जो कि शेप्स। आप इसमें शेप्स में जाओगे तो आप देखोगे बहुत से बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं, वो इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। वो ज़्यादातर अपने thumbnail जो है वो पिक्सल आर्ट या पिक्सल लैब से बनाते हैं, लेकिन आप इस ये ऑप्शन आपको यहाँ पे भी मिलता है और आप बहुत अच्छा thumbnail इससे बना सकते हो। इसका मैं आपको ब्लैंक स्क्रीन पे भी यूज़ करके दिखाऊंगी। मैंने वो शेप सिलेक्ट करी, उसका कलर भी सिलेक्ट किया। अब मैं क्या कर सकती हूँ, इसके ऊपर कोई भी टेक्स्ट लिख सकती हूँ। आप ज़्यादातर बड़े बड़े यूट्यूब की वीडियो देखोगे यूट्यूबर्स की, तो आपको दिखेगा कि अलग अलग जो शेप्स हैं वो यूज़ करते हैं और उसके अंदर कुछ ना कुछ टेक्स्ट लिख देते हैं, तो वो जो वाला thumbnail है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है और लोग उस पर ज़्यादातर क्लिक भी करते हैं। तो ऐसे ही आप अलग अलग शेप्स को सिलेक्ट कर सकते हो। ये मैं आपको ब्लैंक स्क्रीन में भी करके दिखाऊंगी, एक बार यहाँ पे भी करके दिखा रही हूँ। जैसे कि मैंने सिलेक्ट किया, अब मैंने इसका कलर चेंज कर दिया। अब मैं इसके ऊपर कोई भी टेक्स्ट लिख सकती हूँ तो वो बहुत ज़्यादा अलग सा दिखेगा और बहुत ज़्यादा सुंदर भी लगेगा। जैसे कि कलर चेंज कर रही हूँ मैं इसका, मैंने ब्लैक कलर का इसको सिलेक्ट कर लिया। अब मैं क्या करूँगी, इसके ऊपर कोई टेक्स्ट लिख दूंगी, या फिर अगर आप लोगो सिलेक्ट करना चाहते हो तो कोई लोगो सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से टेम्पलेट्स का ऑप्शन भी मिलता है आपको कि अगर आप किसी तरह से अपनी thumbnail को दिखाना चाहते हो तो आप उस तरह से उसे दिखा सकते हो। तो यही था हमारा thumbnail का ऑप्शन। इसमें आप लोगो भी ऐड कर सकते हो, मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आप इसको क्या कर सकते हो, अपनी गैलरी में सेव कर सकते हो।
सिंपली आपको जस्ट जो ऊपर एरो का ऑप्शन था उस पर आपको क्लिक करना है। ये नीचे की तरफ जो एरो बना हुआ है इसको आप क्लिक करोगे तो आपके ऊपर स्क्रीन पे दिख जाएगा कि आपकी इमेज क्या आपकी गैलरी में सेव हो चुकी है। आप इसे YouTube स्टूडियो में जाके अपने thumbnail पे लगा सकते हो। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपको एक ब्लैंक स्क्रीन पे करना है तो आपने यहाँ से क्या कर लेनी है, एक ब्लैंक स्क्रीन ले लेनी है। जैसे कि YouTube के लिए उन्होंने लिखा हुआ है, YouTube thumbnail के लिए ये आपकी ब्लैंक स्क्रीन है। तो आपने इस स्क्रीन को ले लिया। अब आप क्या करोगे, इसका अगर आपको कलर चेंज करना है तो आप ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको बहुत से कलर दिख जाएंगे, जैसे कि मैंने आपको कलर पैलेट के बारे में बताया। तो इससे क्या कर सकते हो आप, कलर इसका बहुत अच्छा, और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप लाइट कलर ही चूज़ करें बैकग्राउंड के लिए और उसके ऊपर जो टेक्स्ट लिखे वो डार्क कलर से लिखें। तो उसके बाद आपको क्या करना है, शेप्स लेनी है। अब इससे आपका thumbnail बहुत ज़्यादा अच्छा बनेगा और मैं आपको तरीका भी बताती हूँ। जैसे मैंने ये शेप ले ली, रेक्टेंगल की फॉर्म में मैंने इसे कन्वर्ट कर दिया। मैंने स्क्वायर लिया था, रेक्टेंगल की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, इसका साइज चेंज कर दिया। उसके बाद क्या करा मैंने, इसके ऊपर भी एक लाइट कलर लिया। आपका ये best तरीका होता है बनाने का। कई लोग कहते हैं डार्क कलर बैकग्राउंड में लो, मैं आपको कह रही हूँ लाइट कलर लो, आप फिर thumbnail ट्राई करना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आपने क्या करा, लाइट कलर लिया। अब आपने एक टेक्स्ट लिख दिया। जैसे ही आप इसका फ़ॉन्ट चेंज करोगे, कुछ ज़्यादा आपको ब्रॉड ब्रॉड सा फ़ॉन्ट सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने ये फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर लिया, अब मैंने इसका साइज़ बड़ा कर लिया। अभी आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से दिख रहा है और ये बहुत ज़्यादा आई कैची हो गया, तो लोग इस पर ज़्यादातर क्लिक करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे ही आप इसका कलर बहुत ज़्यादा बोल्ड कर दोगे तो ये लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और जो आप बताना चाहते हो अपने thumbnail से वो साफ साफ विजिबल भी होगा। उसके बाद आपने और बहुत सी शेप्स मिलेंगे आपको, आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो और अपने thumbnail को शेप्स से ही बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। जैसे कि मैंने अब ये वाली सर्कल वाली शेप सिलेक्ट कर ली, इसकी मैंने थोड़ी सी शेप चेंज कर दिया और शेप मैंने इसकी ऐसी बना दी। अब मैं इसके अंदर भी कुछ टेक्स्ट लिखती हूँ, इसका कलर चेंज करती हूँ पहले तो। जैसे कि मैंने ये वाला कलर सिलेक्ट कर लिया, इसमें पिंक कलर मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब जैसे ही मैंने पिंक कलर सिलेक्ट किया, अब मेरी स्क्रीन पे थोड़ी सी अलग लुक आ गई है। अब मैं इसके अंदर टेक्स्ट डालूंगी किसी और कलर से तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ऐसे ही आप अलग अलग कलर सिलेक्ट कर सकते हो और अपने thumbnail को क्या बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। इससे आपका thumbnail बहुत ज़्यादा कलरफुल भी लगेगा। और मैं आपको चॉइस मतलब रिकमेंड करूँगी कि अगर आप जो भी thumbnail बनाओ उसके जब नीचे वाली स्क्रीन बैकग्राउंड सिलेक्ट करो तो आप तभी सिलेक्ट कर लो कि आप ऊपर जो कौन कौन से कलर से लिखने वाले हो। जैसे कि मैंने अब यहाँ पे ऊपर बैकग्राउंड में लिया था वो कलर, तो उसी से मैंने लिख दिया। तो अब ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है इसका कंट्रास्ट। अब मैं एक और शेप सिलेक्ट करके आपको दिखाती हूँ। उससे पहले हम एक बार इसके कलर्स ट्राई कर लेते हैं, कौन कौन से कलर इसमें अच्छे लग रहे हैं। जैसे कि मैंने बहुत सारे कलर आपको करके दिखाए, आप इसके अकॉर्डिंग ड्रैग करके देख सकते हो कौन सा कलर आपके thumbnail के अकॉर्डिंग सूट कर रहा है। उसके बाद मैं और टेक्स्ट लेती हूँ। आप क्या कर सकते हो, जैसे आपने दो तीन तो शेप्स के अंदर लिख दिए, एक दो आपने जो टेक्स्ट लिखना है वो सिंपल लिख दो, बिल्कुल सिंपल लिख दो ताकि वो क्या करे थोड़ा सा अलग लगे, सारे thumbnail में आपकी शेप शेप्स ना दिखे। अब आपने और शेप सिलेक्ट करी, जैसे कि मैं आपको करके दिखा रही हूँ, मैंने थोड़ी सी अलग शेप सिलेक्ट करी है इस बार। जैसे कि ये सिर्फ आपके पास क्या है ऊपर बोर्ड बोर्ड है, एक तरह से बाउंड्री बाउंड्री है, तो ये भी यूज़ किया हुआ बहुत ज़्यादा अच्छा लगती है आपकी शेप, क्योंकि इसमें क्या आप बाहर के साइड का कलर चेंज कर सकते हो। जैसे मैंने इसका ब्लैक कलर सिलेक्ट कर लिया तो अब ब्लैक क्या होगी, इसकी बाउंड्री हो गई। अब जैसे ही ब्लैक बाउंड्री हुई, अंदर आप क्या करोगे, ब्लैक कलर से ही लिखो या फिर ब्लैक के साथ मैचिंग कलर से लिखो, तो उससे क्या होगा आपका thumbnail बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। जैसे कि मैंने येलो कलर से लिखा, मैं इसका कलर चेंज करती हूँ, अगर मैंने इसको ब्लैक कलर ही कर दिया तो देखो कितना अच्छा लग रहा है और बिल्कुल एकदम आई कैची हो गया। तो ये होता है आपका thumbnail बनाने का तरीका। आप गैलरी में से कोई भी फ़ोटो या फिर इमेज जो इन्होंने गिवन है उसके अकॉर्डिंग अपनी कोई भी फ़ोटो साइज़ छोटा बड़ा जैसे आपको करना है, जैसे मैं कर रही हूँ साइड से आपको क्या करना है, साइज़ छोटा बड़ा जो भी आपको जूम करके दिखाना है तो आप वो भी दिखा सकते हो। अपनी फ़ोटो कोई भी यहाँ पे thumbnail में लगा सकते हो। ज़्यादातर जिन थंबनेल्स में फ़ोटो होती है वो thumbnail ज़्यादा अच्छे लगते हैं और लोग ज़्यादा क्लिक करते हैं उनके ऊपर। उसके बाद इन सारे ऑप्शंस के बारे में मैंने आपको अच्छे से समझा दिया था, जैसे कि अगर आपको इलस्ट्रेशन लगानी है, कोई फ्रेम लगाना है और कोई और शेप लगानी है। मैं आपको एक और शेप ट्राई करके दिखाती हूँ। ये शेप मुझे जनरली बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि इसमें क्या अगर आप कोई लाइट कलर चूज़ करते हो और उसके ऊपर डार्क से लिखते हो तो वो बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे येलो कलर सिलेक्ट कर लिया, अब मैं इसके ऊपर किसी और कलर से लिखूंगी, देखते कैसे लिखूंगी। अभी तो ये येलो ही शो हो रहा है हमें, मैं इसका कलर साइड से चेंज कर दूंगी। आप अलग अलग टेक्स्ट भी ट्राई कर सकते हो जो भी आपके thumbnail में आपको अच्छा लगे। जैसे कि मैंने पिंक कलर से लिख दिया तो अब ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ब्लू कलर से लिखा तो और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि मैंने इसे बोल्ड भी कर दिया अब तो बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है और thumbnail क्या बन गया, आई कैची बन गया। तो ऐसे ही आप बहुत तरह के डिफरेंट डिफरेंट थंबनेल्स अपनी क्रिएटिविटी से बना सकते हो। इससे क्या है, आपको बहुत ज़्यादा इजी मिल जाएगा। अगर आपको ये thumbnail नहीं पसंद आया तो आप नेक्स्ट स्क्रीन ले सकते हो, बिल्कुल क्लियर उसी कलर की आपको मिलेगी और आप उस पर कुछ ना कुछ एडिटिंग कर सकते हो। अब आप अपने डिज़ाइन को क्या कर सकते हो, सेव कर सकते हो। तो मैं होप करती हूँ आपको बहुत वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आप किसी भी टॉपिक पे चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करूँगी। Thank you.